स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। आज हम जी जी आई सी 2009 का गृह विज्ञान के क्वेश्चन पेपर देखेंगे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पेट में छाले मतलब अल्सर होने पर इनका कम सेवन करना चाहिए। मिर्च मसाले और रेशेदार भोजन उपरोक्त दोनों के, जैसे कि आंसर के साथ आया हुआ है और यहाँ पे पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ दिया हुआ है। अल्सर का अर्थ होता है घाव होना, हो जाना। पेप्टिक अल्सर में आमाशय तथा पक्वाशय के श्लेष्मिक झिल्लियों में घाव हो जाते हैं। इसके कारण कई छोटे छोटे छिद्र हो जाते हैं। अतः आमाशय की दीवार की श्लेष्मा झिल्ली भी गल कर धीरे धीरे नष्ट हो जाती है। इसलिए पेट में छाले होने पे मिर्च मसाले और रेशेदार भोजन को कम सेवन करना चाहिए। साथ नहीं, नंबर बाय नंबर करेंगे। वृद्धि का अर्थ है, वृद्धि का अर्थ क्या है? संख्यात्मक, दिशात्मक, लंबवत या गुणात्मक। तो वृद्धि का अर्थ है गुणात्मक, जैसा कि आप आंसर पहले ही दिया हुआ है। वृद्धि का अर्थ है बढ़ना अर्थात गुणात्मक बदलाव। वृद्धि और विकास दो अलग अलग प्रत्यय हैं जो संसार के सभी सजीव प्राणियों में होते हैं, चाहे वे सूक्ष्म सूक्ष्म एक कोशिकीय जीव हो या बहुकोशिकीय जीव। अर्थात वृद्धि शारीरिक रचना और शारीरिक परिवर्तन की ओर संकेत करती है। किसी भी प्राणी में विकास पहले तथा वृद्धि बाद में होती है, ये पॉइंट ध्यान में रखेंगे। सामुदायिक विकास योजना का आरंभ हुआ, सामुदायिक विकास योजना का आरंभ हुआ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। समु अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। कम क्वेश्चन करेंगे बट जितना देख रहे हैं उसको पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ देखेंगे तो दूसरा क्वेश्चन भी एक के साथ रेडी हो जाएगा। सामुदायिक विकास कार्यक्रम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को भूतपूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद के करकमलों द्वारा शुभारंभ हुआ। वह ग्रामीण का अप, वह ग्रा, यह ग्रामीण का अपना कार्यक्रम है जिसे वे स्वयं बनाते हैं, चलाते हैं। सरकार तो केवल आर्थिक एवं तकनीकी सहायता पहुंचाती है। इस कार्यक्रम में प्रत्येक व्यक्ति यह अनुभव करता है कि उसके विकास के लिए चारों ओर से रास्ते खुले हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विधि प्रक्षेपी विधि है? मॉडल, फोटोग्राफी या फ्लैश कार्ड या स्लाइड कार्ड। तो प्रक्षेपित विधि फ्लैश कार्ड है।
इसमें प्रत्येक कार्ड मोटे कागज़ पर बनाया जाता है, जो 21 गुने सत्ताईस सेंटीमीटर करीब के आकार का होता है, जिसमें चित्र होते हैं या रेखांकित चित्र बने होते हैं। यह कार्ड बंधे हुए नहीं होते। प्रत्येक कार्ड को दर्शकों के सामने फ्लैश किया जाता है और साथ में शब्दों की कमेंट्री की जाती है। निम्न में से कौन सा समाज विकास से सम्मिलित नहीं है? राज्य, देश, जनपदीय या ग्राम स्तर? तो कौन सा समाज विकास से, विकास में सम्मिलित नहीं है? तो ग्राम स्तर। समाज विकास में सम्मिलित पहलू तीन हैं, राज्य स्तर, जनपद स्तर और देश स्तर। सर्वग्राही सर्वग्राही रुधिर ग्रुप, रुधिर का ग्रुप है ए, बी, ए बी या ओ। तो जो ए बी है वो सर्वग्राही कहते हैं। इनमें कोई एंटीबॉडी या प्रतिरक्षी नहीं पाया जाता। और जो ओ ओ रक्तदाता होते हैं वो सर्वदाता होते हैं, वो किसी को भी दे सकते हैं। रेशम के कीड़ों, रेशम के कीड़ों को बड़े पैमाने पर पालने तथा व्यवस्थापन को कहते हैं सेरीकल्चर, सेरीकल्चर ही कहते हैं। से अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। सेरीकल्चर रेशम उत्पादन की पहली प्रक्रिया है जिसमें रेशम के कीड़े को पाला जाता है। रेशम के कीड़े को पालना सेरीकल्चर कहलाता है। रेशम के कीड़े का जीवन काल मात्र दो माह का होता है। इसी अल्प अवधि में चार अवस्थाओं से होकर गुजरता है। निम्न ये अवस्थाएँ निम्न है। पहला है अंडा, फिर लार्वा, फिर प्यूपा, फिर कीड़ा। इनकी अवस्थाओं से बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप ध्यान से देख लेंगे। ये चार अवस्थाएँ होती हैं, अंडा, लार्वा, प्यूपा और कीड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जियों में लाल रंग निम्न कणों की प्राप्ति के कारण होता है। फ्लेविन एवं फ्लेविनोइड, क्लोरोफिल, एंथोसायथिन। तो हमारा आंसर होगा एंथोसायथिन। एंथोसायथिन फलों तथा सब्जियों में पाया जाने वाला एक रंजक है, जिसके कारण फलों तथा सब्जियों का रंग लाल होता है। यह जामुन, चुकंदर, काली गाजर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नियोजन का अच्छा तरीका नहीं है? तो F D R, L I C, N S C या लॉटरी। तो नियोजन का अच्छा तरीका नहीं है तो एल आई सी नियोजन का अच्छा तरीका है, F D R, N S C और लॉटरी नियोजन प्रबंध प्रक्रिया का पहला चरण है।
निम्न में से कौन समय व्यवस्थापन का यंत्र नहीं है? पिकलोड, कार्यवर्ग, विश्राम काल या थकान? तो कार्य व्यवस्थापन का यंत्र थकान कभी नहीं हो सकता है। मानव सम, मान, समय मानव जीवन की अमूल्य निधि है। समय व्यवस्थापन का मुख्य लक्ष्य है कि कार्य के समय में अधिक से अधिक कमी लाई जाए, किंतु लक्ष्य की प्राप्ति के समय यह आवश्यक ध्यान रखना चाहिए कि कार्य की गुणवत्ता प्रभावित न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल सॉरी रक्त नलिकाएँ जो हृदय को रक्त लाती हैं उन्हें क्या बोलते हैं? धमनियां, शिराएँ, नलिकाएँ या नर्वस? तो रक्त नलिकाएँ जो हृदय को रक्त लाती हैं उन्हें शिराएँ कहते हैं। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। शिराओं की उत्पत्ति भिन्न भिन्न अंगों से होती है। ये भिन्न भिन्न अंगों से रुधिर को हृदय में वापस लाती हैं और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोग विटामिन ए की कमी से नहीं होता है? पहला है रतौंधी, फिर कंजवी कंजंक्टिवाइटिस, कीरोटोमलेशिया या कीटोसिस। तो विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी नहीं होती है? तो कीटोसिस नहीं होती है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी, कंजी कंजंक्टिवाइटिस, कीरोटोमलेशिया आदि रोग होते हैं। विटामिन की खोज सबसे पहले विटामिन विटामिन की खोज में सबसे पहले विटामिन ए की खोज की गई थी। विटामिन ए केवल प्राणिज भोज्य पदार्थों जैसे दूध, मक्खन, अंडे की जर्दी, जिगर, मछलियों के तेल आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन तथा कैलोरी की संयुक्त कमी से हो जाता है क्वाशियोरकर, मैराम मैरामस। तो प्रोटीन तथा कैलोरी के संयुक्त कमी से मैरामस रोग हो जाता है। आंसर हम यहाँ देख भी लेते हैं एक बार। हाँ, मैरामस रोग हो जाता है। प्रो मैरामस प्रोटीन और कुपोषण प्रोटीन और ऊर्जा के कुपोषण का एक घातक रोग है जो प्रोटीन और कैलोरी के अत्यधिक कमी से उत्पन्न होता है। इन पोषक तत्वों की कमी के कारण कमी के कारण शरीर में ऊर्जा की अत्यधिक कमी हो जाती है, जिससे शरीर की महत्वपूर्ण क्रियाएँ रुक जाती हैं। मैरामस वयस्क और बच्चों दोनों को हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन एक कार्बनिक यौगिक है जो बना देता है सल्फर, नाइट्रोजन, अमीनो अम्ल या उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो प्रोटीन एक कार्बनिक यौगिक है जो बना देता है अमीनो अम्ल। प्रोटीन, अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। प्रोटीन एक नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक है जो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बने होते हैं। प्रोटीन का हमारे आहार में मुख्य स्थान है। शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए प्रोटीन नितांत जरूरी है। शरीर में विभिन्न क्रियाकलापों के दौरान विभिन्न कोशिकाओं एवं तंतुओं की निरंतर टूट फूट होती है, होती रहती है। रक्त, बाल, मांसपेशियां, यकृत, अस्थि के तंतु, त्वचा आदि निर्माण के लिए प्रोटीन आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दाग धब्बे दाग धब्बे छुड़ाने का सबसे अच्छा रासायनिक पदार्थ है जैविक जल, साइट्रिक अम्ल, लवणयुक्त जल, नमक युक्त जल। तो दाग धब्बे छुड़ाने का सबसे अच्छा और रासायनिक पदार्थ है साइट्रिक अम्ल। प्रतिदिन इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। प्रतिदिन उपयोग में आने वाले वस्त्रों एवं परिधानों पर दाग धब्बे का लग जाना कोई आश्चर्य की बात नहीं है। विभिन्न कार्यों को संपन्न करते समय कहीं न कहीं किसी न किसी चीज़ पे दाग धब्बे लग ही जाते हैं। चाहे कितनी ही सावधानियाँ क्यों ना बरती जाए, परंतु दाग धब्बों को शीघ्रता से छुड़ा लेना ही बुद्धिमानी है। इसके लिए साइट्रिक अम्ल का उपयोग दाग धब्बा को छुड़ाने में किया जाता है। यह पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए सफाई के लिए प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सामान्य रूप से भोज्य पदार्थों में मिलावट के लिए मिलाया जाता है? पपीते का बीज, लकड़ी का बुरादा, जल, उपरोक्त सभी। तो यहाँ उपरोक्त सभी होंगे। भोज्य पदार्थों के स्वाद एवं पौष्टिक मूल्य भोजन की गुणवत्ता पर निर्भर करता है। भोज्य पदार्थों में मिलावट, भोजन में न खाने योग्य पदार्थ तथा निम्न श्रेणी के भोज्य पदार्थों को मिलाना जिससे कि विक्रेता को अधिक लाभ हो परंतु उपभोगकर्ता को आर्थिक नुकसान के साथ साथ स्वास्थ्य पर भी हानिकारक प्रभाव पड़े, भोजन में मिलावट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भोजन में ऊर्जा का सबसे सांद्र स्रोत है। भोजन में ऊर्जा का सबसे सांद्र स्रोत है वसा, प्रोटीन, कार्बोज या खनिज लवण। तो सबसे सांद्र स्रोत है कार्बोज। भारत में ही नहीं वरन संपूर्ण विश्व में ऊर्जा प्राप्त का मुख्य स्रोत कार्बोज है। कार्बोज हमारे भोजन का मुख्य भाग है। एक साधारण व्यक्ति के भोजन में 55 परसेंट से 65 परसेंट तक ऊर्जा कार्बोज से ही मिलती है।
आर्थिक, उच्च आर्थिक वर्ग के लोग अपनी आवश्यकता ऊर्जा कार्बो, ऊर्जा का 40 परसेंट कार्बोज से प्राप्त करते हैं, जबकि निम्न आय वर्गीय जिनका मुख्य काम कठिन शारीरिक श्रम, मेहनत व मजदूरी करना है, अपनी आवश्यक ऊर्जा पचासी से नब्बे परसेंट कार्बोज युक्त भोज्य पदार्थों से ही प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञानता कॉग्निटिव विकास की थ्योरी दी है, किसने दी है? प्याजे ने, क्रो एंड क्रो ने, ईवी हॉलॉक ने या आइंस्टीन ने? तो संज्ञानता या कॉग्निटिव विकास की थ्योरी प्याजे ने दी है। जीन प्याजे ने संज्ञानात्मक विकास की थ्योरी दी थी। बाल विकास के क्षेत्र में प्याजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत काफी महत्व रखता है। प्याजे ने इस सिद्धांत में बालक के भीतर चलने वाली संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के विकास की व्याख्या भी की है। वे बालक द्वारा अर्जित ज्ञान के स्वरूप को समझना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीमारी बीमारी का जीवाणु सिद्धांत दिया था एडवर्ड जेनर ने, लुई पाश्चर ने, लुई वेन हॉक ने या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बीमारी के जीवाणु जीवाणु सिद्धांत दिया था लुई पाश्चर ने। इसका एक्सप्लेनेशन हम यहाँ देखेंगे। सबसे पहले सन सोलह सौ तिरासी में हॉलैंड के निवासी एंटोनी वान लुइन हॉक ने अपने बनाए हुए सूक्ष्मदर्शी द्वारा जल, लार एवं दांत से खुरचे मैल को देखा। उन्हें उनमें उन्हें उसमें अनेक सूक्ष्म जीव दिखलाई दिए। ये जीवाणु थे। लुई पाश्चर ने किण्वन पर कार्य किया और बतलाया कि यह जीवाणु द्वारा होता है। लुई पाश्चर ने स्पष्ट किया कि पदार्थों का सड़ना तथा विभिन्न रोगों का कारण सूक्ष्म जीव होते हैं। लुई पाश्चर अठारह सौ पैंसठ में अपने कार्य के आधार पर रोगों की उत्पत्ति, रोगाणुओं का सिद्धांत को प्रतिपादित किया, जिसे चिकित्सा विज्ञान में बहुत शीघ्र शीघ्र ही स्वीकार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवश्यक अमीनो आवश्यक वसीय अम्ल निम्न विटामिनों के अवशोषण में सहायक है। A B C D, A B D K या ए डी ई के या उपयुक्त सभी। तो आवश्यक वसीय अम्ल निम्न विटामिनों के अवशोषण में सहायक है। कौन है वो? वो है डी ए, उपयुक्त सभी होंगे। आवश्यक वसीय अम्ल निम्नलिखित विटामिनों के अवशोषण में सहायक है। A B C D E और के। ट्वेंटी ट्वेंटी वन नंबर है, आजकल सामान्य रूप से रेफ्रिजरेटर में प्रयोग किया जाने वाला प्रशीतक पदार्थ है। फ्रियॉन ट्वेल्व, डाइक्लोरोडाइफ्लोरोमीथेन, डाइवर्फ या उपरोक्त सभी।
तो सामान्य रूप से रेफ्रिजरेटर में प्रयोग होने वाला प्रशीतक पदार्थ फ्रियॉन ट्वेल्व है। डाइक्लोरोडाइफ्लोरोमेथेन C C L two F two को फ्रेऑन ट्वेल्व कहते हैं। यह एक मुख्य फ्रेऑन है। इसका उपयोग रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में एवं वातानुकूलन में किया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस शरीर के निम्न अंग को प्रभावित करती है, त्वचा, अस्थि, नेत्र या गला। तो ऑस्टियोपोरोसिस शरीर के अस्थि को प्रभावित करती है। यह रोग मुख्यतः वृद्धों में होता है। अस्थियाँ निःशक्त, कमजोर एवं भुरभुरी हो जाती हैं तथा जरा सी चोट लगने अथवा गिर जाने पर टूट जाती हैं। टूटी हुई अस्थियाँ जल्दी नहीं जुड़ती। ऑस्टियोपोरोसिस मुख्यतः दो कारणों से होता है, हार्मोन की कमी होने से और आहार में विटामिन डी तथा कैल्शियम की कमी से। नेक्स्ट है, पी एच सेवन इंगित करता है कि विलयन या पदार्थ है अम्लीय, क्षारीय, उदासीन या नमकीन। तो पी एच सेवन इंगित करता है कि विलयन पदार्थ उदासीन है। पी अब यहाँ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। पी एच सेवन इंगित करता है कि विलयन उदासीन है। जल एक उदासीन विलयन है जिसका पी एच सेवन होता है। अम्लीय विलयन का पी एच सेवन से कम और क्षारीय और क्षारीय विलयन का पी एच सेवन से अधिक होता है। अम्लीय विलयन पी एच सेवन से कम और क्षारीय विलयन पी एच सेवन से अधिक होता है और जो पी एच सेवन होता है वो उदासीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अत्यधिक क्रियाशील पुरुष के लिए डैश कैलोरी ऊर्जा प्रतिदिन आवश्यक है। तो दो हज़ार, अट्ठाईस सौ पचहत्तर, अड़तीस सौ या उन्नीस सौ। तो एक अत्यधिक क्रियाशील पुरुष के लिए अट्ठाईस सौ पचहत्तर कैलोरी ऊर्जा प्रतिदिन आवश्यक है। शारीरिक श्रम करने के लिए हमें जिस शक्ति की आवश्यकता होती है उसे ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा को हम इस तरह भी परिभाषित कर सकते हैं कि ऊर्जा कार्य करने की वह क्षमता है जिससे शरीर की पेशियाँ क्रियाशील रहती हैं तथा शरीर द्वारा कार्य संपन्न होता है। एक व्यक्ति क्रियाशील पुरुष के लिए 2875 कैलोरी ऊर्जा प्रतिदिन आवश्यक है। घरेलू उपकरण निम्न में से कौन सा घरेलू उपकरण तथा शक्ति बचत करता है? पहला है प्रेशर कुकर।
पहला है प्रेशर कुकर, दूसरा है टेलीफोन, तीसरा है रेंज और चौथा है टेली, टेलीविज़न। तो हमारा प्रेशर कुकर, यहाँ हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। प्रेशर कुकर भोजन पकाने का ऐसा बर्तन होता है जिसमें उच्च दबाव के कारण अधिक तापमान, अधिक तापक्रम पर भोजन पकाया जाता है, इसलिए भोजन को कम और कम समय और कम ईंधन में पक जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केक बनाने में कौन सा फुलाने वाला तत्व प्रयोग होता है? तो हमारा आंसर होगा A, N A H C O three. Sodium bicarbonate एक अकार्बनिक यौगिक है। सोडियम बाइकार्बोनेट एक अकार्बनिक यौगिक है जिसे बेकिंग सोडा या खाने वाले सोडा कहते हैं, क्योंकि इस, क्योंकि इसका उपयोग विभिन्न व्यंजनों में किया जाता है, जैसे केक, पेस्ट्री, डबल रोटी आदि। इसे गर्म करने पर निकलने वाली C O two gas cake pastry को फुला देती है और केक मुलायम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में सामान्यतः कौन सा संतुलन आहार के लिए आवश्यक नहीं है? तो फल एवं सब्जियां, सलाद, दालें ये आहार के लिए उपयुक्त है, बट चाय नहीं है। यहाँ एक्सप्लेनेशन देखते हैं। संतुलित आहार वह भोजन होता है जिसमें सभी पौष्टिक तत्व व्यक्ति विशेष की शारीरिक मांग, आयु, वजन एवं क्रियाशीलता अवस्था आदि के अनुसार उचित मात्रा एवं अनुपात में मौजूद हो, संतुलित आहार कहलाता है। एक प्रसिद्ध कहावत है, जैसा खाए अन्न वैसा होए मन। संतुलित आहार के अंतर्गत अनाज, दालें, पत्तेदार हरी सब्जियां, फल, दूध आदि आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डोसा बनाने के लिए चावल, चावल दाल का अनुपात होता है। तो डोसा बनाने के लिए चावल और दाल का अनुपात होता है तीन अनुपात एक। डोसा बनाने के लिए चावल दाल का अनुपात तीन अनुपात एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह विज्ञान के प्रमुख क्षेत्र हैं। तो ये पांच है, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। गृह विज्ञान एक कलामय विज्ञान है जिसमें कला विषयों के साथ ही विज्ञान विषय की पढ़ाई की जाती है। गृह विज्ञान के अंतर्गत मुख्य पांच विषय या शाखाएं हैं जिसमें स्नातक तथा स्नातकोत्तर करने के बाद पीएचडी एवं शोध कार्य करती है। हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन निम्न प्रकार की प्रोटीन है, साधारण, संयुक्त, व्युत्पन्न या पशु प्रोटीन।
तो हीमोग्लोबिन की प्रोटीन, हीमोग्लोबिन की प्रोटीन को ग्लोबिन कहते हैं, जो हीम नामक रंगा पदार्थ से जुड़ी होती है। हीम में लोहा या आयरन पदार्थ पाया जाता है। एक ग्राम हीमोग्लोबिन में 1.34 M L millimetre O two का संवहन करता है। तो हीमोग्लोबिन निम्न प्रकार के प्रोटीन है, तो ये संयुक्त प्रोटीन है। आज आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन यही था। अब इसके आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट करके देखेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.